Hi everyone, welcome to Bindas physics. आज का टॉपिक है superposition of n collinear harmonic oscillations, जिसमें हम लोग हैविंग इक्वल फ्रीक्वेंसी डिफरेंस वाले सब टॉपिक को देखने वाले हैं। तो पहले हम लोग एक वेव्स ले लेते हैं जिसका एम्पलीट्यूड क्या होता है, एन नॉट होता है, और इक्वल फेज कांस्टेंट में वो आगे बढ़ रहा है, है ना। यानी कि मान लीजिए एन नंबर ऑफ वेव्स है जिसे हम लोग सुपर इम्पोज करने वाले हैं, और उस वेव्स के सभी वेव्स के एम्पलीट्यूड है एन नॉट, यानी कि ऊंचाई उस एम्पलीट्यूड का एन नॉट है, और वो सभी के फेज कांस्टेंट सेम है। तो फेज कांस्टेंट अगर सेम होता है, आप लोगों को पता होगा कि उसका वैल्यू जीरो होता है, सभी का वैल्यू, है ना। तो वो जो फ्रीक्वेंसी है उस वेव्स के, सारी वेव्स के फ्रीक्वेंसी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि एक अपर फ्रीक्वेंसी होगा, एक लोअर फ्रीक्वेंसी होगा, और उस फ्रीक्वेंसी के मतलब, अ, स्टेज में, उस फ्रीक्वेंसी बाउंड में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहेंगे, है ना। तो अपर फ्रीक्वेंसी हम लोग ओमेगा टू मान लेते हैं और लोअर फ्रीक्वेंसी हम लोग ओमेगा वन मान लेते हैं। और अब हम लोग क्या करते हैं, जो वेव्स है उनके डिस्प्लेसमेंट को लिख लेते हैं, और वेव्स के डिस्प्लेसमेंट को लिखने का इक्वेशन क्या होता है, x is equal to N naught cos omega t, है ना। आप लोग, अ, साइन में भी लिख सकते हो, सेम प्रोसेस होगा, लेकिन फॉर्मूला थोड़ा सा बाद में अलग होगा। लेकिन आप लोग कॉस में भी लिख सकते हो, साइन में भी लिख सकते हो, कोई मेजर इशू नहीं है। यहाँ पर मैं फर्स्ट पार्टिकल के लिए एक्स वन ले रहा हूँ और N naught cos omega one t, जिसमें एन नॉट है एम्पलीट्यूड, ओमेगा वन टी है उसका एंगुलर फ्रीक्वेंसी, साथ में टाइम। एक्स टू है N naught cos omega one t plus del omega t. हम लोगों ने फ्रीक्वेंसी डिफरेंस लिया है, है ना, तो फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस सेम होगा। हम लोगों ने नहीं कहा कि फ्रीक्वेंसी इक्वल होगा, हम लोगों ने कहा है कि जो फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस होगा वेव्स का वो सेम होगा, यानी कि इस वाले फ्रीक्वेंसी और इस वाले फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस सेम होगा। जैसे कि इस वाले फ्रीक्वेंसी को आप लोग पूरा का पूरा फ्रीक्वेंसी को आप लोग ओमेगा टू मान सकते हो, इसको ओमेगा वन मान सकते हो। तो omega two minus omega one जब हम लोग करेंगे, omega one t omega one t cancel हो जाएगा, बचेगा डेल ओमेगा टी। फिर इसी तरह आप लोग अगर इस पर भी करो तो क्या होगा, इसको आप लोग ओमेगा थ्री मान सकते हो पूरा टर्म को, इस पूरा टर्म को ओमेगा टू मान सकते हो, है ना। तो omega three minus omega two जब करोगे तो two del omega minus one del omega, तो आंसर आएगा डेल ओमेगा। तो जो डिफरेंस है वो सेम आ रहा है, ना कि हम लोग फ्रीक्वेंसी सेम ले रहे हैं, है ना। तो टी को आप लोग कॉमन ले लेंगे तो इस प्रकार से आएगा N naught cos omega one plus del omega t. I hope आप लोग समझ पा रहे हो, है ना। और एक्स एन क्या होगा, जिस तरह x one x two x three ले रहे थे, एक्स एन क्या होगा, N naught cos omega two t, क्योंकि हम लोगों ने अपर फ्रीक्वेंसी ओमेगा टू लिया है, है ना। अब यहाँ पर हम लोग सुपरपोजिशन प्रिंसिपल लगा के, क्योंकि हम लोग क्या करने जा रहे हैं, सुपरपोजिशन करने ही तो जा रहे हैं, तो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट अगर हम लोग एक्स मानेंगे सभी वेव्स का, तो इन सारा का क्या होगा, सम होगा। अगर यहाँ पर डेल ओमेगा क्या है वो आप लोग को नहीं पता, तो डेल ओमेगा मैं आप लोग को डिफाइन कर देता हूँ। डेल ओमेगा क्या है, omega two minus omega one divided by n minus one. आप लोग को मैं एक प्रूफ करके दिखा देता हूँ, ठीक है ना। मान लीजिए यहाँ पर क्या है, थ्री है, थ्री है, तो एन यहाँ पर थ्री है, तो थ्री माइनस वन कितना होगा, थ्री माइनस वन टू होगा। टू जब यहाँ जाएंगे तो टू डेल ओमेगा होगा, तो यहाँ पर देखिए टू डेल ओमेगा, पता है आप लोगों को ये टू डेल ओमेगा, तो इसलिए ये फॉर्मूला यहाँ से आ रहा है ना। तो omega two minus omega one क्या हो रहा है, फ्रीक्वेंसी का चेंज हो रहा है, तो चेंज को हम लोग डेल से लिख सकते हैं, तो डेल ओमेगा, और इसको क्या बोलते हैं, बैंड वाइड भी बोलते थे, है ना। फिजिक्स में यूज़ होता है band wide term communication systems में, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये सब हो गए। तो हम लोग अब क्या करते हैं, इस वाले को रिजल्टेंट को फाइंड करने के लिए हम पहले वाले कॉन्सेप्ट में लगाए थे, पहले वाले वीडियो शायद आप लोगों ने नहीं देखा, तो मैं फिर से बता देता हूँ आप लोगों को। ये देखिए हम लोग क्या करेंगे, ये जो कॉस है, कॉस जो टर्म है, कॉस को हम लोग मतलब रिजल्टेंट को निकालने के लिए, ये देखिए इतना सारा टर्म्स यहाँ पर आ गए हैं, तो इनको सॉल्व करने के लिए हम लोग दो सिस्टम लगा सकते हैं, या तो हम वेक्टर एडिशन कर सकते हैं या तो हम कॉम्प्लेक्स नंबर का सिस्टम लगा के ख़त्म कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर का सिस्टम लगाएंगे, जिससे एक्स को हम लोग क्या पुट करेंगे, मतलब कॉस के जगह पर हम लोग e to the power i, बाकी सारा सेम रहेगा, और रिजल्टेंट एक्स के जगह पर जेड आएगा, क्योंकि हम लोग कॉस को ई से रिप्रेजेंट करें e to the power i से, तो कुछ तो चेंज आएगा, है ना, तो वो चेंज आएगा e to the power i। तो लिखा है क्या होगा, z is equal to A naught e to the power i omega one t plus A naught e to the power i omega one plus del omega t, इस प्रकार से होगा, ठीक है ना। तो आप लोग देख देख लीजिए, पता चल जाएगा, z is equal to A naught e to the power i omega one t, है ना। तो मैंने बताया था A naught e to the power i omega one plus del omega t, तो इसी प्रकार यहाँ तक जाएंगे। तो आप लोग A naught e to the power i omega one t को आप लोग कॉमन ले सकते हो सभी से, है ना। आप लोग खुद देखिए आई ओमेगा वन टी सब में है, तो कॉमन ले लिया, तो अंदर बचा क्या, one plus i del omega t plus I two del omega t, इसी तरह लास्ट तक जाएंगे, है ना। तो इस वाले टर्म को हम लोग इस प्रकार से लिख सकते हैं, अगर हम लोग ई को, अगर हम लोग ई I del omega T को ए मान लेते हैं तो ऐसा होगा one plus A plus A square plus A n minus one, है ना। तो आप लोग को जियोमेट्रिक सीरीज पता होगा, क्योंकि इस वाले जो पूरे टर्म्स है इनको हम क्या करना पड़ेगा, सम करना पड़ेगा, तो एक फॉर्मूला तो लगाना पड़ेगा सम का, है ना। तो जियोमेट्रिक सीरीज प्रोग्रेशन का हम लोग फॉर्मूला लगाएंगे। वो क्या कहता है कि अगर इस प्रकार से इस इक्वेशन को हम लोग लिख सकते हैं one plus one into A plus one into A square plus one into, है ना। तो ये जो पहला टर्म है इसे कैसे लिख सकते हैं हम लोग, ऐसे लिख सकते हैं। इसका फॉर्मूला होता है ये, ये आप लोग को पता होगा, है ना। देखिए इसका फॉर्मूला होता है, आ, पहले पहला जो टर्म है वो हमेशा वन इन टू होगा, है ना। या यहाँ पर अगर टू होता तो टू इन टू होता है ना। तो वन माइनस, ये हमेशा वन माइनस ही होगा, यहाँ पर जो कोई भी हो, पहला टर्म जो कोई भी हो ना, one minus A, A to the power n, ये पहला टर्म जो है इसको एन होगा, वन माइनस ए। ये जियोमेट्रिकल सीरीज का प्रोग्रेशन का फॉर्मूला है। अब नेक्स्ट वीडियोस में मैं अगर चाहते हो तो मैं ये फॉर्मूला बता दूंगा। तो ये फॉर्मूला है, ठीक है ना। और ये बार बार हम लोग क्यों लिखेंगे, है ना, तो ये बार बार नहीं लिखेंगे तो इसके जगह पर हम लोग ए वन मान लेते हैं, बाद में ए वन को इससे रिप्लेस कर देंगे, है ना। तो बार बार लिखेंगे तो हम लोग का दिक्कत आएगा ना, तो इसलिए हम लोगों ने ऐसा किया, इसको हम लोगों ने ए वन मान लिया। और ये जियोमेट्रिक सीरीज का प्रोग्रेशन सीरीज का फॉर्मूला है। अगर आप लोग को दिक्कत आ रहा है तो आप लोग अभी के लिए आप लोग याद कर लीजिए इसे, है ना। तो अगर मैं इसे समझाना चाहूँगा तो दस मिनट और चले जाएंगे। ए वन, ठीक है ना, तो यहाँ से मैंने ए टू दी पावर एन को कॉमन ले लिया, ए टू दी पावर एन को कॉमन ले लिए तो हम लोग को क्या बचेगा, तो कॉमन ले लिए तो बचेगा यहाँ पर देखिए आ, कुछ नहीं किया, सिर्फ माइनस यहाँ से कॉमन ले लिए तो a to the power n पहले आ जाएंगे और वन के आगे माइनस आ जाएगा, माइनस माइनस कैंसिल हो गया तो बचा क्या a one a to the power n minus one a minus one, है ना। तो आप लोग यहाँ तक समझ गए। तो ए को हम लोगों ने क्या माना था, देखिए ए को हम लोगों ने ये माना था e to the power i del omega t, तो यहाँ पर ए को रिप्लेस कर देते हैं, ए वन भी हम लोग पुट कर देते हैं। ए वन का वैल्यू क्या है a naught E I omega one t, और साथ में ए का वैल्यू क्या है e to the power i del omega t, है ना। और यहाँ पर एन था तो साथ में एन को हम लोगों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, नीचे एन नहीं है तो एन नहीं मल्टीप्लाई कीजिए आप लोग, है ना। तो अभी के लिए क्या कीजिए, ये जैसा है वैसा पुट कीजिए और यहाँ से आप लोग एक कॉमन बाहर लीजिए, एक कॉमन बाहर लीजिए, क्या बाहर लीजिए, I n del omega t divided by two को बाहर लीजिए, यानी कि यहाँ पर वन है तो, तो यहाँ से वन से आप लोग हाफ बाहर ले लीजिए, वन से आप लोग जब हाफ बाहर ले जाएंगे तो बचेगा क्या, हाफ बचेगा। एक रुपये से आधा रुपये ले लिया आपने तो हाफ बचा, तो यहाँ पर हाफ बचा, इसलिए तो यहाँ पर हाफ था ही नहीं, हाफ था ही नहीं, तो क्या होगा, तो हम लोगों ने क्या किया, ये जो था इसे मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया, मल्टीप्लाई और डिवाइड जब कट जाएगा तो वन बचेगा, तो ऊपर वाले टर्म को हम लोगों ने बाहर ले लिया तो नीचे वाले टर्म बच गया, तो ऊपर आ गया तो माइनस हो गया। आई होप आप लोग समझ पा रहे हैं कॉमन का जो फॉर्मूला होता है, फंडा होता है ना। तो यहाँ से वन से बच गया तो ये हो गया। तो ये आप लोग पॉज करके वीडियो को थोड़ा सा कॉमन का कॉन्सेप्ट लगाइए, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए हम लोग क्या करेंगे, आ, ये जो है इसको हम लोग डिवाइड का फॉर्मूला लगा सकते हैं कि जब e to x to the power two और x to the power one होते तो x to the power two minus one कर देते हैं, ठीक है। इसी प्रकार तो क्या e to the power n by two del omega t minus i del omega two by t, ये कॉन्सेप्ट लगाएंगे हम लोग, है ना। तो ये, ये बन जाएगा, है ना। तो साथ में ये तो था ही हम लोग का पहले से ही। देखिए अब क्या होगा, अब हम लोग क्या करेंगे, ये तो a naught E I omega one t पहले से ही था, a naught E I omega one t पहले से था। अब आप लोग को एक फॉर्मूला याद रखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो वो फॉर्मूला मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ए-, एक फॉर्मूला होता है कि जब हम लोग क्या करते हैं कि साइन थीटा को लिखते हैं, साइन थीटा को हम लोग इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, साइन थीटा को इस प्रकार से हम लोग लिख सकते हैं e to the power i theta, है ना, minus e to the power minus i theta, और साथ में क्या कर सकते हैं हम लोग टू आई, है ना। तो ये भी एक फॉर्मूला है, आप लोग को याद रखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो बार बार इसे हम लोग प्रूफ नहीं कर सकते अभी, तो बहुत लंबा हो जाएगा वीडियो, वैसे भी बहुत लंबा है, है ना। तो आप लोग साइन थीटा को इससे रिप्लेस कर सकते हो, e to the power i theta minus e to the power minus i theta, ठीक है ना। तो आप लोग को सिर्फ ये ध्यान रखना है कि e to the power i theta के जगह पर क्या है, n del omega two by t, है ना। तो थीटा के जगह पर ये है और इसके जगह पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा लिख सकते हैं, है ना, और साथ में टू आई, है ना।
तो क्या होगा, साइन थीटा थीटा तो साथ में two i, two i two i दोनों में आएंगे, नीचे था नीचे भी था, two i two i cancel हो गया, और थीटा के जगह पर क्या था, ये था half n del omega t, तो इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा। और ये तो साथ में पहले से ही था, है ना, ए वन जिसे हम लोगों ने सब्सटीट्यूट किया था, और ये e to the power i जो कि नीचे था हम लोगों ने ऊपर ले लिया, डिवाइड कर दिया, है ना। तो आई होप आप लोग यहाँ तक समझ गए, है ना। तो देखते हैं z is equal to N naught, फिर से देखिए ये x to the power two into x to the power one कुछ इस प्रकार से है, तो x to the power two plus one होगा। ठीक उसी प्रकार e to the power i तो कॉमन ले लिए तो इन दोनों का सम होगा, इन दोनों का सम करेंगे तो ये मिलेगा आप लोगों को, है ना। वीडियो को पॉज करके थोड़ा सा आप लोग देख सकते हो, है ना। तो अब हम लोग क्या कहते हैं, तो इतना बड़ा है तो इसको थोड़ा सा अगर हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे तो हम लोगों के लिए अच्छा होगा, है ना। इतना बड़ा है टर्म को, तो पहले ये पूरा का पूरा टर्म हम लोगों ने यहाँ पर लिख लिया, आप लोगों ने शायद देखा होगा। टी तो कॉमन है दोनों का, तो टी हम लोगों ने नहीं लिखा यहाँ पर। देखिए अब n minus one by two del omega के जगह पर हम लोग कुछ लिख सकते हैं क्या, इसके जगह पर हम लोग कुछ लिख सकते हैं क्या, सोचते हैं, है ना। कहाँ से लिख सकते हैं, यहाँ से लिख सकते हैं। देखिए n minus one del omega के जगह पर omega two minus omega one, क्योंकि ये यहाँ जाएगा तो omega two minus omega one होगा, है ना। इसके जगह पर n minus one del omega के जगह, जगह पर क्या होगा, डेल ओमेगा होगा, है ना। तो सिर्फ यही पुट किया, है ना। और डेल ओमेगा का वैल्यू क्या था, omega two minus omega one, है ना। तो क्या होगा, omega one plus half omega two minus half मतलब हाफ ओमेगा वन होगा, है ना। तो एक से हाफ चला गया तो half omega one plus half omega two, two को अपना एलसीएम ले लिया तो omega one plus omega two, और omega one plus omega two को कुछ मान लेते हैं, है ना। इन दोनों का सम को ओमेगा ए मान लेते हैं, है ना। तो हम लोग को सिंप्लीफाई हो जाएगा, तो पुट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, A naught e to the power i omega A t, है ना। और साइन ये जैसा था वैसा ही रहेगा। और ई आई के जगह पर क्या हम लोगों ने कॉस के जगह पर क्या पुट किया था, e to the power i put किया था, तो e to the power i के जगह पर कॉस पुट कीजिए ओमेगा ए टी, और साथ में ये टर्म बचेगा, है ना। और ये A naught cos, A naught cos omega A t तो ये रहेगा, है ना। साथ में आप लोग क्या कर सकते हो, ये पूरा का पूरा टर्म को आप लोग ए लिख सकते हो, पूरा का पूरा टर्म को आप लोग ए लिख सकते हो, यानी कि ये और ये इन दोनों टर्म्स को, ये पूरा टर्म और ये पूरा टर्म, इसको आप लोग ए से मतलब क्या कर सकते हो, सब्सटीट्यूट कर सकते हो। ये क्या होगा, एम्पलीट्यूड होगा, है ना। तो देखिए मैंने यहाँ पर ये एम्पलीट्यूड लिख दिया, और कॉस ओमेगा ए टी था, ओमेगा ए टी था, लेकिन यहाँ पर क्योंकि हम लोगों ने ए एम ले लिया, यहाँ पर मैंने ए एम ले लिया, ठीक है ना। तो ए एम क्या है, यहाँ पर ए एम क्या है, ए एम है आपका A naught sine one by two n del omega t sine one by two del omega t. I hope आप लोग समझ पा रहे हैं, है ना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।